बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर घर और kitchen के काम करते हुए हमें बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और तब हम सोचते हैं काश हमारे पास कुछ ऐसी टिप्स and tricks हों जिसका इस्तेमाल करते हुए हमारे ये सारे काम बहुत ही आसानी से हो जाएँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे ही टिप्स and tricks शेयर करने जा रही हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमारी पहली टिप है इस तरीके से दूध को लेकर, और यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और इसे मैं इस तरीके से देगची के किनारों पे अच्छे से इसकी ऑयलिंग कर दूँगी। इसका क्या फ़ायदा होगा कि अगर आप लोगों की जो बलाई है वो बिल्कुल अच्छे से नहीं आती है तो इस तरीके से जो है ना आप लोगों की बलाई बहुत ही अच्छे से और थिक आएगी और इधर उधर देगची में कहीं पे भी नहीं लगेगी और ना ही ज़ाया होगी और आप लोगों को देगची धोते हुए भी कोई मुश्किल नहीं होगी। और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि जब भी आप लोगों का ध्यान इधर से उधर बढ़ जाता है दूध बॉयल करते हुए तो आप लोगों का चूल्हा वगैरह बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। और जब भी हम लोग इस तरीके से गिलास या फिर इस तरीके से जो डब्बे होते हैं उनको वॉश करते हैं और हमारा हाथ इनके अंदर नहीं जाता है तो हमारे लिए मेन प्रॉब्लम होती है कि हम किस तरीके से उन्हें अच्छे से साफ़ करें और हमारे हाथ भी बिल्कुल गीले ना हों। तो उसके लिए आप लोगों ने क्या करना है कि मैंने एक पुरानी सी जो है ना वो जुराब ले ली है और ये बिल्कुल साफ़ सुथरी है और लेकिन ये फटी हुई थी इसलिए मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद इसको मैंने जो है वो बेलन के ऊपर अच्छे से इस तरीके से कवर कर लिया है। अब आप लोग जौन सा भी सोप यूज़ करते हैं, लिक्विड सोप यूज़ करते हैं, जौन सा भी यूज़ करते हैं बर्तन धोने के लिए, आप लोगों ने अच्छे से उसको इसके ऊपर इस तरीके से लगा लेना है। अब आप लोगों के जितने भी गिलास हैं, जितने भी इस तरीके से डब्बे हैं, आप लोग आसानी से उनकी सफाई कर सकते हो। और अगर आप लोगों का हाथ नहीं भी पहुंच रहा फिर भी ये बहुत आसानी से साफ़ हो जाएंगे। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कितनी आसानी से जो हमारा डिब्बा है वो साफ़ हो रहा है। हालांकि ये चीनी वाला डिब्बा था और इसके अंदर चीनी काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो अंदर जमी हुई थी और ये देखें कितनी आसानी से साफ़ हो गया। अब आप लोगों ने क्या करना है, थोड़ा सा और लिक्विड सोप डालना और अच्छे से थोड़ा सा पानी डालना और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना और अच्छे से ये आप लोगों का जो है वो शीशे की तरह जो भी जार होगा अच्छे से चमक जाएगा और आप लोगों को किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगी। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मैं कितने अच्छे से इसकी सफाई कर रही हूँ और कितने अच्छे से क्लीन हो गया। अब आप लोगों ने इसे सादे पानी से वॉश कर लेना है और रिजल्ट आप लोगों के सामने है कि ये कितने अच्छे से क्लीन हो गया। तो आप लोग इस टिप को यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप है। और यहाँ पे मैंने लिया है एक कंघा और उसके बाद मैंने लिया है एक जराब और ये जराब जो है मैं बिल्कुल ख़राब सी जराब थी, यानी कि इसको मैंने फेंक देना था, ये थोड़ी सी फटी हुई थी और मैंने सोचा कि इसको फेंकने से बेहतर है कि इसको यूज़ कर लिया जाए। और और कंघे को मैंने जराब से कवर कर लिया है। अब आप लोगों के घर में या kitchen में इस तरीके से साइड के ऊपर जो है ना हम लोग सफाई करते हैं, लेकिन यहाँ से अच्छे से सफाई नहीं होती। तो आप लोग ये देखें, ये जो कोने होते हैं यहाँ से बिल्कुल भी अच्छे से सफाई नहीं हो रही होती, तो आप लोग वहाँ से कोनों से जितनी भी गंदगी है, मैल है, वो आसानी से निकाल सकते हैं और ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए रिज़ल्ट भी आपके सामने है कि यहाँ कोने पे कितनी ज़्यादा गंदगी थी। और आप और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अब सर्दियों का सीज़न जो है वो एंड हो चुका है और गर्मियों का सीज़न जो है वो आ चुका है। तो सबसे मुश्किल काम ये होता है कि हम सर्दियों के कपड़े कहाँ पे स्टोर करके रखें और हमारे पास इतनी ज़्यादा स्टोरेज भी नहीं होती है और ना ही इतने ज़्यादा बैग वगैरह होते हैं जिनके अंदर हम इनको स्टोर करके रखें। तो आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं घबराना है। इस तरीके से जो आप लोगों की पुरानी बेडशीट्स होती हैं उनके जो तकिए के कवर होते हैं, आप लोगों ने इस तरीके से एक कवर ले लेना है।
यहाँ पे देखिए मेरे पास ये तकिए का काफ़ी ज़्यादा पुराना कवर था, इसको मैंने बिल्कुल भी नहीं फेंका है। इसके अंदर आप लोग क्या करें कि जितनी भी आप लोगों की बेड शीट्स हैं वो डाल के रख सकते हैं। उसके अलावा जितने भी आप लोगों के सर्दियों के कपड़े हैं, कोट, वो सारे के सारे आप लोग इसके अंदर जो है वो डाल के रख सकते हैं। और इस तरीके से आप, एक तो ये होगा कि आप लोगों के कपड़े गंदे नहीं होंगे, यानी कि उनके ऊपर किसी किस्म की धूल मट्टी नहीं होगी। और दूसरा ये होगा कि इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज होती है और आप आसानी से इसको रख सकते हैं और आप लोगों को बाहर से जो है वो महंगे महंगे बैग वगैरह ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी स्टोर करने के लिए। तो इस तरीके से आप लोग आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो I hope ये टिप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो अक्सर हमारे घर पर जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनका क्या काम होता है कि जहाँ भी उनको पेंसिल मिले और उन्होंने अपने हाथों पे, दीवारों पे जो है ना वो पेंसिल के निशानात डाल देने होते हैं। इस तरीके से जब भी आप लोगों के हाथ के ऊपर पेंसिल के निशानात पड़ जाएँ तो आप लोगों ने क्या करना है कि वैसलीन को लेना है। कोई सी भी आप लोग वैसलीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी वैसलीन ली और इसे अच्छे से आप लोगों ने जहाँ पे भी निशान पड़े वहाँ पे लगा देना है। उसके बाद आप लोगों ने इसको दो तीन मिनट तक रब करना है और रब करने के बाद आप लोगों ने कोई सा भी कपड़ा ले लेना है और कपड़े की मदद से या टिश्यू की मदद से अच्छे से उसको रब करके साफ़ कर लेना। यहाँ पर देख सकते हैं कि बगैर हाथ धोए रिज़ल्ट आप लोगों के सामने है। और अक्सर औक़ात जब हम लोग घर में ज़्यादा प्याज ले आते हैं और सबसे मेन मसला ये होता है कि उसको किस तरीके से स्टोर करके रखा जाए ताकि वो बिल्कुल भी ख़राब ना हो। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अब गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है तो जो चीज़ें हैं वो बहुत ही जल्दी गल सड़ जाती हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है, इस तरीके से जितने भी प्याज हैं उनके ऊपर इस तरीके से जो रूट्स हैं उनको हल्का सा आप लोगों ने जो है ना वो ऊपर से उतार लेना। आप लोगों ने सारी रूट को अंदर से नहीं निकालना, बस हल्का सा ऊपर से उसको छुरी की मदद से काट देना है। इस तरीके से क्या होगा कि आप लोगों के जो प्याज होंगे वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। अगर आप लोगों को आज की मेरी छोटी सी कोशिश पसंद आई हो और अगर आप लोगों को इनमें से कोई सी भी टिप एंड ट्रिक अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।